Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बेसन की कढ़ी बनाने जा रहे हैं। ये देखिए, मैंने एक बाउल में बेसन ले लिया है। ये मैंने दो कटोरी बेसन लिया है और एक बर्तन में हमने लस्सी ले लेनी है। लस्सी हमारी थोड़ी सी खट्टी होनी चाहिए। अगर आपकी लस्सी ज़्यादा खट्टी हो तो आप लस्सी की क्वांटिटी कम भी ले सकते हो, अगर कम खट्टी है तो आप ज़्यादा ले सकते हो। ये देखिए, मैंने लस्सी में बेसन डाल दिया है। अब हम इसमें अपने मसाले ऐड कर रहे हैं। हमने वन टीस्पून हल्दी पाउडर डाल दिया है, ये रेड चिली पाउडर। उसके बाद अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग साल्ट डाल देंगे। ये थोड़ा सा धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ मैं इसमें, और थोड़ी सी काली मिर्च ऐड करेंगे। काली मिर्च से हमारी कढ़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा जीरा पाउडर। इन सभी मसालों को डालने के बाद हमें अपने घोल को अच्छे से मिक्स कर लेना है चम्मच की हेल्प से, और इसमें गांठें नहीं रहनी चाहिए बिल्कुल भी। हमें सारी गांठों को प्रेस करते हुए घोल को मिक्स कर लेना है। चलिए हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और घोल को मिक्स करने के बाद हम इसको थोड़ी देर के लिए साइड में रख देंगे। उसके बाद हम अपने तड़के के लिए मसाला तैयार करेंगे। यहाँ पे मैंने चार लहसुन की कलियाँ छील के रखी हुई थी और इसमें एक इंच के करीब अदरक का टुकड़ा डाल लेना है और इनको ऐसे कूट लेना है बारीक बारीक सा। तो हमारा जो पेस्ट है वो एक चम्मच से थोड़ा सा कम का बन के तैयार हो गया है। ये देखिए, हम अब इसको एक चम्मच में निकाल लेते हैं। चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। मैंने बर्तन रख दिया है और अब इसमें सरसों का तेल डाल लेना है। एक बड़ा चम्मच के करीब मैंने सरसों का तेल डाल लिया है और तेल के गर्म होते ही हम इसमें एक चम्मच मेथी दाना ऐड करेंगे। मेथी दाना के ब्राउन होते ही अब हम इसमें अपने मसाले ऐड करेंगे। दो लाल मिर्च और दो तेज़पत्ते, दो लौंग। उसके बाद मैं इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डालूँगी। मैंने बड़ा प्याज कट करके रखा हुआ है ये। अब हम इसमें ये डाल देंगे और इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरह से इसको मिक्स कर लेंगे। इसको मिक्स करने के बाद उसके बाद हमने जो लहसुन और अदरक का पेस्ट बना के रखा हुआ था हम इसमें ये ऐड करेंगे। डालने के बाद इसको मिक्स कर लेंगे और प्याज के ब्राउन होने तक इसको छोड़ देंगे। ये देखिए हमारे प्याज का कलर चेंज हो गया है और देखिए हमारे प्याज भी ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इसमें अपनी जो घोल तैयार करके रखा हुआ था उसको डाल देंगे और डालने के बाद इसको चला लेंगे इस तरह से।
ये देखिए, हम इसको चलाते रहना है। आपको लग रहा होगा कि इसमें हल्दी की क्वांटिटी थोड़ी सी कम है, बट जैसे ही ये पकना शुरू होगी धीरे धीरे पकती जाएगी और इसका कलर भी अपने आप चेंज होता चला जाएगा। उसके बाद हमें यहाँ पे दो गिलास पानी ऐड कर लेना है। पानी हमने शुरुआत में ज़्यादा नहीं ऐड करना है, बाद में ऐड करेंगे जब हमें ज़रूरत होगी तो, अदरवाइज़ हम नहीं करेंगे। पानी ऐड करने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है इसी तरह से। कढ़ी बनाते समय जो वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप आता है वो ये है कि जब हम शुरुआत में घोल को बर्तन में डालते हैं, उसके तुरंत बाद ही हमें अपनी कढ़ी को लगातार चलाते रहना है, हमें रुकना नहीं है जब तक कि इसमें बबल्स आने ना शुरू हो जाए। अगर हम इसमें पहले रुक गए, इसको नहीं लगातार चलाया तो इसमें बेसन की गांठें बननी शुरू हो जाएंगी और वो खाने में बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लगती है और हमारी कढ़ी ख़राब हो जाएगी। ये देखिए, अब अभी हमारी कढ़ी में बबल्स बनने शुरू नहीं हुए हैं, तो इसीलिए हमें इसको लगातार ही चलाते रहना है, बीच में रुकना नहीं है। और कढ़ी का कलर देखिए, आप देख रहे होंगे कि कढ़ी का कलर भी धीरे धीरे चेंज हो गया है जैसे ये पकना शुरू हो रही है। और अभी हमारे बबल्स बनने वाले हैं, बस थोड़ी देर और रखना है। ये देखिए, आपको दिखाई दे रहा होगा, बस थोड़ी देर और दो तीन मिनट और हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। उसके बाद इसमें बबल्स आना शुरू हो जाएगा और उसके बाद हम इसको छोड़ सकते हैं बिना घुमाए। चलिए इसको थोड़ा सा और घुमा लेते हैं। और ये देखिए, हमारे बबल्स बनने शुरू हो गए हैं इसमें। अब हमें इसको घुमाने की ज़रूरत नहीं है। अभी तक मैंने इसको हाई फ्लेम पे रखा हुआ था, हाई फ्लेम पे ही हमको रखना है इसमें शुरुआत में। उसके बाद हम इसको लो फ्लेम या फिर आप चाहो तो मीडियम फ्लेम पे भी रख सकते हो। ये देखिए, बबल बनने शुरू हो गए हैं। अब हमारी कढ़ी ने पकना शुरू कर दिया है। इस स्टेज पे हमने अपनी कढ़ी को ढक लेना है। ये देखिए, हमारी कढ़ी पक पक के इसकी क्वांटिटी भी कम हो चुकी है और बहुत अच्छे तरीके से यह पक चुकी है। हम अपनी कढ़ी को जितना पकाएंगे ये उतनी ही अच्छी बन के तैयार होगी, उतना ही इसका टेस्ट निकल के आएगा। और कलर देखिए आप, कलर भी कितना अच्छा आया है। उसके बाद हम अब हम इसमें कसूरी मेथी ऐड करेंगे क्रश करके, और साथ में ही हरा धनिया डाल लेंगे। हरा धनिया मैं डायरेक्ट इसी में ही डाल रही हूँ। और हमारी कढ़ी देखिए बिल्कुल अच्छे से बन के तैयार हो गई है। चलिए सर्व करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.